Hello and welcome back to PYQpedia. हम लोग सेवेंटी फाइव डेज़ की चैलेंज सीरीज चला रहे हैं UPSC prelims 2024 के लिए, और डे वन टू टेन में हमने इंडियन पॉलिटी की है। पॉलिटी के जो भी कुछ क्वेश्चन छूटे रह गए हैं, बचे रह गए हैं, वो हम लोग लास्ट में मिसलेनियस में देखेंगे। डे इलेवन से लेकर के बीस दिन तक अभी हम इंडियन हिस्ट्री करेंगे, ठीक है। और इंडियन हिस्ट्री में भी टॉपिक वाइज करेंगे, पहले ANCIENT HISTORY करेंगे, देन फिर मिडाइवल, देन फिर मॉडर्न हिस्ट्री करेंगे। इसकी शेड्यूल आपको टेलीग्राम चैनल PYQ_Pedia पे अपलोड कर दी गई है। एक क्वेश्चन आ रही थी कि इसमें कौन-कौन से एग्जामिनेशन के क्वेश्चन ऐड किए गए हैं, तो सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के तो सारे क्वेश्चन हैं। सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के बाद जो क्वेश्चन है वो सी डी एस की है दो हज़ार बीस से लेकर के दो हज़ार तेईस तक की, और उसके बाद सी ए पी एफ की भी सेम ड्यूरेशन की है, देन एन डी ए की भी क्वेश्चन है, देन सी आई एस एफ की जो क्वेश्चन पेपर होती है उसके हैं क्वेश्चन। देन आपको इसमें ई पी एफ ओ की जो एग्ज़ाम होती है, ए एल सी की जो एग्ज़ाम होती है उसके भी कुछ क्वेश्चन हैं। देन आपको इंजीनियरिंग सर्विस के जो एग्ज़ाम होते हैं उसके भी कुछ क्वेश्चन हैं इसमें, ठीक है। और इसकी, इसके अलावा आपको जियो साइंटिस्ट की जो पेपर होती है उसके भी क्वेश्चन है। तो ये सारी जितने भी एग्जामिनेशन है उसके क्वेश्चन इसमें ऐड है, ठीक है। तो आपको एक जगह ये सारी क्वेश्चंस मिल जाएंगी। और हम लोग जो है सो वो टॉपिक वाइज, टॉपिक वाइज कर रहे हैं। तो आज की जो टॉपिक है वो है प्री हिस्टोरिक और क्वेश्चन, प्री हिस्टोरिक के क्वेश्चन, इंडस वैली सिविलाइजेशन के, और कुछ क्वेश्चन वैदिक सोसाइटी के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। और इसकी पीडीएफ आपको पता ही है, टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। और क्वेश्चन जो है सो हिंदी इंग्लिश में होगी, मैं एक्सप्लेन करता हूँ हिंदी में, आपकी जो एक्सप्लेनेशन दी होती है वो इंग्लिश में दी होती थी। ट्राई करिए कि आपको जितनी भी इन्फॉर्मेशन ड्यूरिंग क्लास आपको मिलती है वो आप एक लिस्ट नोट बना लें, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन जो पूछे गए हैं उसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो उसमें बताई जाती है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपकी एक्सप्लेनेशन में मिल जाती है, तो वहाँ से भी आप नोट बनाएं, ठीक है। सो चलिए ठीक है, so let's start the session. तो पहला जो हमारा क्वेश्चन है कि which of the following characterizes characterize the people of Indus civilization. लोग इंडस सिविलाइजेशन, इंडस सिविलाइजेशन के जो लोग थे उनकी क्या लक्षण थे, है ना। तो इसमें पहला है they possessed great palaces and temple, है ना, उनके विशाल महल और मंदिर होते थे। They worshipped both male and female deities, वो देवी और देवताओं दोनों की पूजा करते थे। They employed horse drawn chariots in warfare, वो लड़ाई जब करते थे तो हॉर्स की जो रथ होती थी, घोड़ों, घोड़े के द्वारा जो खींची गई रथ होती थी उसका यूज करते थे। तो पहला अगर आपको पता होगा कि ऐसा जो टेम्पल की कोई ऐसी एविडेंस है नहीं, वैसे आपको टेम्पल की कोई ऐसी एविडेंस है नहीं इंडस वैली सिविलाइजेशन में। वहाँ पे आपको जो लार्जेस्ट स्ट्रक्चर में अगर बात करें तो ग्रेनरी तो पाया गया है, ग्रेनरीज पाया गया है और ग्रेट बाथ भी पाया गया है, लेकिन ग्रेट बाथ किस चीज़ के लिए था ये पता नहीं है। हो सकता है कि वो जो है सो पब्लिक बाथ के लिए यूज होगा, ठीक है ना। तो ऐसा कोई टेम्पल का कोई ऐसा एविडेंस है नहीं, ठीक है ना।
सो आपको ग्रेट बाथ कहाँ मिला है? मोहनजोदारो में, तो ये याद रखिए। दूसरा क्या है कि जो हॉर्स की है ऐसी कोई एविडेंस जो नहीं है हॉर्स के बारे में, हॉर्स ड्रॉन चैरियट्स वगैरह के बारे में हॉर्स की ही एविडेंस नहीं है इंडस वैली सिविलाइजेशन में। हालांकि कुछ ऑथर जो हैं वो कहते हैं कि हॉर्स हैं, कुछ कहते हैं नहीं। UPSC का अनुसार से हॉर्स का कोई भी ट्रेस इंडस वैली सिविलाइजेशन में नहीं है, तो ये दोनों गलत हो गया। और ये दोनों मेल और फीमेल डिटीज दोनों को पूजा करते थे। इसका हमको मिला है जो इंडस वैली सिविलाइजेशन से जो एक्सकेवेशन में जो सील मिली है उस सील पे मेल और फीमेल दोनों गॉड की आपको मूर्ति बनी हुई है, है ना, मेल गॉड, और ऐसा माना जाता था कि वो मेल गॉड की तरह उनका पूजा करते थे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। So two only is the answer, this is the explanation. अगला क्वेश्चन है कि इसमें से कुछ साइट दिया हुआ है, इसमें से कौन सी हड़प्पन साइट नहीं है, ठीक है। तो अगर हम बात करें कि देखिए जो ये चन्हूदरो है, चन्हूदरो और देसलपुर है, चन्हूदरो और देसलपुर जो है वो आपको, चन्हूदरो जो है वो आपको पाकिस्तान में है और देसलपुर जो है वो गुजरात में है, और ये दोनों दोनों जो है वो मैच्योर हड़प्पन साइट है, मैच्योर हड़प्पन साइट है, ठीक है। सो मैच्योर हड़प्पन साइट हो गया। और कोट डीजी जो आपको है ये अर्ली हड़प्पन साइट है, कौन क्या है? अर्ली हड़प्पन साइट, ठीक है। सो अर्ली हड़प्पन साइट है और ये कहाँ पे होगा? ये आपको जो है कोट डीजी जो है वो सिंध में है। सिंध कहाँ पे है? पाकिस्तान में, ठीक है। समझ में आ गया कौन सी रिवर के बैंक पे है? इंडस रिवर के बैंक पे है, इतनी याद रखिए। तो आपको कौन सी हड़प्पन साइट नहीं है? सोहागुरा। तो सोहागुरा क्यों इसमें दिया गया? सोहागुरा किस चीज़ के लिए फेमस है? सोहागुरा जो है वहाँ पे एक इंस्क्रिप्शन मिली थी, कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन मिली थी, ठीक है, कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन। ये जगह कहाँ पे है? गोरखपुर उत्तर प्रदेश में है। ये ऐसा माना गया हुआ है कि ये मौर्यन समय का है, तो ये कोई हड़प्पन साइट नहीं है। सो आंसर हो गया सोहागुरा। इसके अलावा जो डायग्राम है देख लीजिए कि और भी जो जो आपके जो इंडस सिविलाइजेशन की जो सिटीज़ है, जो अर्ली एग्रीकल्चर साइट्स हैं, मॉडर्न सिटीज़ है और इंडस सिविलाइजेशन के अदर साइट्स हैं, तो मोहनजोदारो, मेहनगढ़, हड़प्पा, राखीगढ़ी, कालीबंगान, आलमगीरपुर, बनवाली, कोटदीजी, चन्हूदरो, देसालपुर, धोलावीरा, सुरकोटडा, रंगपुर, है ना, लोथल, ये सारी जो है साइट्स वो भी आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि which one of the following ancient town, कौन ऐसा एंशिएंट टाउन है जो वाटर हार्वेस्टिंग और मैनेजमेंट के लिए फेमस है, है ना। वो क्या किए थे? सीरीज ऑफ डैम्स बनाए थे, है ना, डैम्स, सीरीज ऑफ डैम्स बनाए थे और वो channelising water into connected reservoirs, और वो पूरी वाटर को कनेक्ट करके रिजर्वायर्स में मिलाया था। ये कहाँ पे था? तो ये अगर आपको पता होगा तो ये आपको धोलावीरा जो है सो धोलावीरा में ये था, ठीक है। वहाँ पे आपको धोलावीरा एक ऐसी टाउन हुआ, धो-, धोलावीरा जो इंड, जो हड़प्पन जितनी भी सिटीज़ हैं वहाँ पे जो टाउन होते थे दो पार्ट में बटे होते थे, बट धोलावीरा एक ऐसा था जो तीन पार्ट में बटा है और तीनों पार्ट जो है सो एकदम कंक्रीट वॉल से, मासिव स्टोन वॉल से उसको घेरा गया हुआ, सराउंड किया गया था। तो थ्री पार्ट में कौन सी टाउन है तो ये भी आप याद रखेंगे धोलावीरा। बाकी आपने कालीबंगान, राखीगढ़ी, रोपर आपने देखी है यहाँ पे, ठीक है ना, कालीबंगान, राखीगढ़ी और रोपर, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, तो ये एक्सप्लेनेशन है आपका। अगला क्वेश्चन है, कुछ हिस्टोरिकल प्लेस दिया हुआ है और किस चीज़ के लिए फेमस है वो दिया हुआ है। जैसे बुर्जहोम, बुर्जहोम किसके लिए है, चंद्रकेतुगढ़ किसके लिए है और गणेश्वर किसके लिए है। तो इसमें से पूछ रहा है कि कौन सा मैच कर रहा है, यही पूछ रहा है ना, which one of the following pairs given above is are correctly match कौन सा है। तो बुर्जहोम जो है ये आपको, बुर्जहोम जो है वो आपको कहाँ पे है, जम्मू एंड कश्मीर में है और ये एक नियोलिथिक साइट है, नियोलिथिक साइट है, तो नियोलिथिक साइट्स हैं, यहाँ पे कोई रॉक कट श्राइन्स नहीं है, तो ये तो आपका गलत हो गया। चंद्रकेतुगढ़ जो है, चंद्रकेतुगढ़ वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल के कलकत्ता के आसपास में है, है ना। और यहाँ पे जो है सो प्री मौर्यन एरा के कुछ टेराकोटा आर्टवर्क्स भी मिले हैं अनर्थ वहाँ पे अर्थ के नीचे से, तो ये बिल्कुल सही है। और गणेश्वर जो है, गणेश्वर जो खेतरी बेल्ट राजस्थान में है, खेतरी राजस्थान, खेतरी किस चीज़ के लिए फेमस है, तो वहाँ पे कुछ कॉपर की मिले हैं, है ना, ठीक है। तो ये आपको, ये बिल्कुल सही है, कॉपर आर्टिफैक्ट्स मिले हैं। तो two and three is right and one is the wrong, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि which of the following are the most distinctive artefacts of the Harappan civilization. Harappan civilization की जो सर्वाधिक विशिष्ट शिल्प, शिल्प कौन सा था, मोस्ट डिस्टिंक्टिव आर्टिफैक्ट कौन था, स्टेटाइट सील था या bricks of standardised, standardised ratio या गोल्ड की बैंगल है ना, चूड़ी है ना, और सिल्वर स्पिटन चांदी का पिकदान, वो जो पान खा करके जो फेंकते हैं पिक, वो बात कर रहा है। तो इसमें क्या है, देखिए अगर मान लीजिए कि बहुत सारी सील मिली है हमें हड़प्पन साइट से, डिफरेंट डिफरेंट साइट से, वो कुछ सील, सील तो आपको बनी हुई थी स्टीआइट है ना, स्टीएटाइट के, है ना, स्टीएटाइट के से बने हुए हैं, कुछ आपको अगाटे से बना हुआ है, सबसे ज़्यादा स्टीआइट से मिला है, है ना, स्टीएटाइट से, और अगाटे से, फिर चर्ट से, फिर कॉपर के भी मिले हैं सील्स, देन आपको गोल्ड के भी मिले हैं, है ना, आइवरी टेराकोटा का भी मिले हैं, ठीक है ना। तो सबसे ज़्यादा तो स्टेटी सील जो है सो हड़प्पन साइट से आपको मिले हैं, तो ये तो बिल्कुल सही है। इसके बाद ब्रिक्स ऑफ स्टैंडर्डाइज रेशियो, देखिए जितनी भी इंडस वैली थी उसकी जो रोड थी, है ना, स्ट्रीट्स रोड बने हुए थे, वो एकदम स्ट्रेट बनी थी, पूरी राइट एंगल में ऐसे ऐसे टर्न होती थी, राइट एंगल में, ठीक है ना। और ये सब जो बने थे बर्न्ट ब्रिक से। अब ये बर्न्ट ब्रिक, ब्रिक को, है ना, है ना, ब्रिक को कैसे बर्न किए जाते थे, ईंट को, तो वो या तो सन से ड्राई करते थे, सन में सुखाते थे, या उसको बेकिंग की जाती थी। और इसकी एक स्टैंडर्डाइज, स्टैंडर्ड रेशियो होती थी, है ना, जैसे कि लेंथ और ब्रेथ जो है सो फोर टाइम्स, ठीक है, length and breadth were four times and twice the height respectively, है ना। तो समझ गए आप, लेंथ और ब्रेथ जो है सो फोर टाइम्स है, ठीक है। तो ऐसे ही बनते थे और दोगुना आपकी हाइट भी होती थी, ठीक है। और ये सारी चीज़ें यूज की जाती थी, तो स्टैंडर्ड रेशियो थी ब्रिक की, है ना। सो गोल्ड बैंगल का ऐसा कुछ है नहीं और, अ, सिल्वर स्पीटून का भी यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं है। तो आंसर वन एंड टू ओनली हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Which one of the following statement about the Harappan script is not, Harappan script के बारे में क्वेश्चन है। तो अब हड़प्पन स्क्रिप्ट देखते हैं। अभी तक पहले तो इसको डेसिफर्ड नहीं किया गया है, डेसिफर्ड नहीं किया गया है टिल नाउ, ठीक है, इसको कोई अभी तक पढ़ नहीं पाया है। लेकिन जो मेजोरिटी जो आपकी जो स्क्रिप्ट होती थी वो राइट टू लेफ्ट होती थी, मेजोरिटी राइट टू लेफ्ट होती थी। लेकिन इसको ये भी बोलते हैं क्या, बॉस्ट्रोफेडॉन, बॉस्ट्रोफेडॉन भी बोलते हैं। जो वहाँ की जो स्क्रिप्ट स्टाइल थी बॉस्ट्रोफेडन्स, मतलब राइट टू लेफ्ट और फिर लेफ्ट टू राइट, फिर राइट टू लेफ्ट और फिर राइट लेफ्ट टू राइट, ठीक है। तो राइट टू लेफ्ट और फिर लेफ्ट टू राइट ऐसे लिखते हैं, तो उसको बोलते हैं बॉस्ट्रोफेडॉन, है ना। तो वो होती थी। अब इट हैज़ नॉट सही, कौन सी नहीं सही है? It has about 400 signs, 400 sign के आसपास में है उसमें, अभी तक पढ़ नहीं पाया है कोई, तो ये बिल्कुल सही है। राइट टू लेफ्ट मेजोरिटी जो है सो राइट टू लेफ्ट लिखे जाते थे। It has been found on bones, bones पे भी मिले हैं, बोन्स रॉड पे भी और ज्वेलरी पे भी मिले हैं। ये अभी भी हम थोड़ी देर पहले बात किए थे। It refers to the people of Meluhha. ये जो मेलुहा जो है यह मेलुहा के लोगों से संबंध रखती थी हड़प्पन स्क्रिप्ट, ऐसा कुछ नहीं है। ये आपको जो मेसोपोटियन, मेसोपोटिया के, मेसोपोटियम की जो मेसोपोटामिया की जो स्क्रिप्ट है, टेक्स्ट, टेक्स्ट बुक है, टेक्स्ट है, वहाँ पे मेलुहा वर्ड का यूज किया गया हुआ है। तो ये आपका डी गलत हो गया। This is the explanation. अगला क्वेश्चन है, कुछ हड़प्पन साइट है और उसकी लोकेशन पूछा जा रहा है, तो ये क्वेश्चन तो आ सकते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है कि नागेश्वर कहाँ पे है, नागेश्वर कहाँ पे है। तो नागेश्वर आपको सौराष्ट्र में है, गुजरात, आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में है, देन राखीगढ़ी आपको हरियाणा में है, और कालीबंगन जो है वो राजस्थान में है। So this is the answer. और ये देख लीजिए आप, हड़प्पन राखीगढ़ी हरियाणा में है, कालीबंगन, गने, गनेरीवाला, कोट डीजी, चन, चन्हूदारो, धोलावीरा, लोथल, रंगपुर और नागेश्वर। नागेश्वर आपको यहाँ पे सौराष्ट्र में है, गुजरात में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, which of the following does not represent a break between the early Harappan culture और मैच्योर, अर्ली हड़प्पन और कल्चर और मैच्योर हड़प्पन कल्चर के बीच में ब्रेक को कौन रिप्रेजेंट नहीं करता है। देखिए अगर आप एनसीईआरटी में जाइएगा तो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि ऐसा it appears that there was a break between the early Harappan and the Harappan civilization. उसमें कहा है कि जो अर्ली हड़प्पन थे और मैच्योर हड़प्पन थे उसमें ऐसा माना जाता है, इट अपीयर्स, ऐसा देखा गया है, है ना, ऐसा लग रहा है कि ब्रेक था, है ना। और ये चीज़ कहाँ से पता चलता है? Large scale burning at some site, large scale burning at some site, कुछ साइट पे लार्ज स्केल की बर्निंग हुई है, और एबंडनमेंट ऑफ सर्टेन सेटलमेंट, कुछ सेटलमेंट का भी एबंडनमेंट है, ये दोनों से हमें लगता है ऐसा, ये एनसीईआरटी में आपको लिखी हुई है, ठीक है। A shift in the course of Harka river का कोर्स, रिवर कोर्स हो जाती है चेंज, वो नहीं, तो आंसर क्या होगा? 1 एंड 2 ओनली। अगर आप देखेंगे तो एनसीईआरटी में ये लिखा हुआ है कि there were several archaeological culture in the region prior to the mature Harappan. Mature Harappan से पहले कुछ और कल्चर हुआ करते थे। These culture were associated with distinctive pottery, evidence of agriculture and pastoralism and some crafts. Settlements were generally small and there were virtually no large building. कोई बिल्डिंग लार्ज नहीं होते थे।
It appears that there was a break between the early Harappan and the Harappan civilization, evident from large scale burning at some sites as well as the abandonment of certain settlement. तो ये आपको दोनों एग्जैक्टली लाइन एनसीईआरटी से उठा के दी हुई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये भी एनसीईआरटी से पूछा है, Which among the following was where the shell waste production centre? Indus Valley civilization में सेल वेस्ट प्रोडक्शन सेंटर कहाँ पे होते थे? तो एनसीईआरटी में देखिएगा अगर तो लिखा हुआ है कि नागस, नागेश्वर एंड बालकोट ये जो है सो दोनों कोस्ट के नज़दीक होती थी और यहाँ पे specialise centre for making shell objects होते थे, जैसे बैंगल्स बनानी हो, लैडल्स बनानी हो, इनले बनानी हो, है ना, और वो एक सेटलमेंट से दूसरी जगह पे ले जाए जाते थे, ठीक है ना। और इसके बाद इसमें ये भी लिखा हुआ है, उस एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि similarly it is likely that finish product जैसे बेड्स हो गए हैं, है ना, फ्रॉम चन्हूदारो और लोथल, वो लेके जाते थे मोहनजोदारो और हड़प्पा में। ये देखिए आप यहाँ पे लिखी हुई है, पूरी एनसीईआरटी की ये लाइन है कि Nageshwar and Balakot both settlement are near the coast, this were specialise centre for making shell objects including bangles, ladles and inlay which were taken to other, दूसरे सेटलमेंट में वहाँ से ले जाए जाते थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, which one of the following Harappan site was specialise centre for making shell objects? अभी बात किया है बालाकोट और नागेश्वर, ये थे आंसर, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया, बालाकोट। अगला क्वेश्चन है कि in the Mesopotamian records the Indus Valley region को क्या कहते थे? तो ये भी आपको एनसीईआरटी से डायरेक्ट उठाया हुआ है कि मेसोपोटियम, मेसोपोटामियन टेक्स्ट, टेक्स्ट जो होते थे, है ना, वो थर्ड मिलेनियम बीसी में वो एक वो कहते थे कि कॉपर हम जो लाते हैं, कॉपर हम जो लाते हैं वो एक जगह से लाते हैं। कहाँ से लाते हैं? उस जगह का नाम है मगन, है ना, जो ऐसा माना गया है कि ओमान का नाम रहा होगा मगन, है ना। और उसमें ये भी लिखा हुआ है कि जो हमारा जो और बाकी जो इनके साथ जो, उम, कॉपर लाते थे मगन से, और, और इसमें और भी कुछ जगह का नाम लिखा हुआ है, जैसे कि क्या लिखा हुआ है, डिलमुन, है ना, डिलमुन, जो ऐसा डिलमुन ऐसा माना गया है कि island of, island of Bahrain, ठीक है। और मगन मैंने बात कर दिया, ओमन का नाम। और एक ये भी लिखा हुआ है कि मेलुहा, मेलुहा ऐसा माना जाता है कि मेलुहा वह जो है सो हड़प्पन रीजन थी, है ना। वो ऐसा मानते थे कि उसमें लिखा हुआ है कि मेसोपोटामियन जो टेक्स्ट है वहाँ पे लिखा हुआ है कि जो कुछ चीज़ें हम लोग मेलुहा से लाते थे, मेलुहा मतलब हड़प्पन साइट से, वो कौन सी चीज़ें थी? One is the lapis lazuli, ये भी एक तरह की पत्थर हुआ करती है, कॉपर, गोल्ड, है ना, कार्नेलियन, ये सब हम लोग यहाँ से लाते थे, तो ठीक है, मेलुहा से लाते थे। और मेलुहा का मतलब हड़प्पन रीजन को, शायद हड़प्पन रीजन को बोलते थे, है ना। समझ में आ गया? तो ये आपको, और ये सब सी से कनेक्टेड थे, समझ में आ गया। और मेसोपोटामियन टेक्स्ट जो है वहाँ पे मेलुहा को लैंड ऑफ सी फेरर्स बोलते थे, समझ में आ गया। सो मेलुहा को बोलते थे, इंडस वैली रीजन को मेलुहा बोलते थे मेसोपोटामियन। पूरी डिटेल आपको दी हुई है और पूरी एनसीईआरटी से एक एक वर्ड कॉपी है।
अगला क्वेश्चन है, ये भी पूरी एनसीईआरटी से कॉपीड क्वेश्चन है, पूरी एनसीईआरटी से क्वेश्चन कॉपी है। Terracotta models of the plough have been found at the sites in Cholistan and at Banawali Haryana. देखिए अब ये जो क्वेश्चन है एकदम एग्जैक्ट यही लाइन लिखा हुआ है, एग्जैक्ट यही लाइन लिखा हुआ है कि the prevalence of agriculture indicated by finds of grain. जो एग्रीकल्चर मिलता था ये इसको कैसे पता चला, वहाँ पे ग्रेन कुछ मिले हैं, है ना। और जो सील्स वगैरह थे टेराकोटा के, जो टेराकोटा के जो स्कल्पचर थे वो उसमें था कि जो है जो वो जो मिला है उससे था कि प्लगिंग करने के लिए, प्लग मतलब कि हल चलाने के लिए बुल का यूज होता था, ऑक्सन का यूज होता था, है ना। इसके बाद वहाँ पे लिखा हुआ है कि moreover terracotta models of the plough have been found at sites in Cholistan at and at Banawali Haryana. तो ये बिल्कुल सही है। और एक चीज़ और वहाँ पे लिखे हुआ है कि archaeologist have also found evidence of a ploughed field, मतलब खेती किया हुआ, जोता हुआ फील्ड मिला है कालीबंगान राजस्थान में। तो there is evidence of ploughed field at Kalibangan associated with the mature phase of the Harappan civilization. Exact यही लाइन लिखा हुआ है। इसके बाद ये भी लिखा हुआ है कि जो प्लग फील्ड थी, है ना, वहाँ पे जो फील्ड थी उसमें दो सेट ऑफ फरोज था, दो सेट ऑफ फरोज था। The plough field at Kalibangan है two set of furrows crossing at right angle to each other suggesting two different crops were grown together. Kalibangan पे जो जोता हुआ खेत था उसमें हल की दो रेखा होता, दो समूह एक दूसरे को समकोण पे काट रही थी 90 डिग्री पे, है ना। इससे ऐसा लगता है कि एक समय में, है ना, एक साथ दो दो फसलें उगाई जाती थी, मिक्स्ड एग्रीकल्चर, है ना। ये भी एग्जैक्ट लाइन लिखी हुई है, ठीक है। यहाँ पे ओके सॉरी, ये मैच्योर हड़प्पन का नहीं है, वहाँ पे लिखा हुआ है ये अर्ली हड़प्पन का है, अर्ली हड़प्पन का है। तो एविडेंस तो है but with not mature phase, it's a early phase, early Harappan levels की। तो ये दूसरा गलत हो गया, one and three is right. और ये जो लाइन है ये पूरी एनसीईआरटी से कॉपी पेस्ट है, पूरी एनसीईआरटी से कॉपी पेस्ट है, समझ में आ गया होगा होप, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन है कि Neolithic period is not, which one among the following statement with reference to the Neolithic is not correct. Neolithic के बारे में कुछ क्वेश्चन है। अब आप समझिए नियोलिथिक में है, नियोलिथिक का मतलब क्या हो गया, this period is also new stone age, ये तो बिल्कुल सही है, कौन सा सही नहीं है पूछ रहा है, तो ये तो सही है कि this period is also known as the new stone. इसकी कैरेक्टर क्या होती थी, नियोलिथिक कैसे हम मानेंगे कि नियोलिथिक था, तो नियोलिथिक कैसे था वो आपको करने के लिए वहाँ पे polished the characteristic feature of the period included ground and polished stone tools. Stone tools और ज़्यादा पॉलिश्ड हो गए थे, एग्रीकल्चर शुरू हो गई थी, एनिमल डोमेस्टिकेशन होती थी और पॉटरी। तो बिल्कुल these are the characterised by, जो Neolithic age is characterised by the stone tools which is polished, है ना। और डोमेस्टिक, डोमेस्टिकेशन किसकी होती थी, प्लांट्स की और एनिमल की भी होती थी। सेटलमेंट, परमानेंट विलेजेस बनने लगे थे, है ना। पोएट्री और वीविंग जो है सो बढ़ने लगी थी, तो ये भी सही है।
The earliest evidence of agriculture is Mehrgarh से हमें सबसे पहले साक्ष्य मिला है एग्रीकल्चर का, अराउंड 8000 बीसी। तो बिल्कुल 8000 से 6000 बीसी के बीच में बार्ली और व्हीट कल्टीवेशन मिली है। कहाँ पे? मेहरगढ़ से, जो बलूचिस्तान में है, अभी पाकिस्तान में है। अब कुछ याद रखिए कि the characteristic feature appeared almost at the same time in various part of, इस सब कॉन्टिनेंट के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में ये फीचर मिली है, तो यही गलत है आपका, ऐसा नहीं है। समझ में आया? अब इसमें देखिए कि कौन कौन सी साइट है। जैसे अभी बात किए हैं, एक साइट तो हमने अभी बात की है कि बुर्जहोम जो है जम्मू एंड कश्मीर में, वो नियोलिथिक साइट है। दूसरा चिरांद है बिहार में, है ना, चिरांद, ठीक है ना। और उत्तर करके है आंध्र प्रदेश में, एडक्कल केव्स जो है सो केरला में है। ये सारी जो है नियोलिथिक साइट है। समझ में आ गया, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि फायर अल्टार अग्निकुंड कहाँ पे मिले है, यज्ञवेदी अग्निकुंड कहाँ पे मिला है, ठीक है। तो ये कालीबंगान से मिले हैं, हड़प्पा से, मोहनजोदारो से, राखीगढ़ी से, कहाँ से मिले हैं? तो ये कालीबंगान और लोथल से मिले हैं। कालीबंगान एंड लोथल दोनों जगह से हमको मिले हैं। ये ये भी एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि which one of the following animals was not represented seals and terracotta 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 art of Harappan culture. Harappan culture के जो सील होते थे, सील्स होते थे और टेराकोटा आर्ट होते थे, उस पर कौन से फिगर नहीं मिले हैं? एग्जैक्टली एनसीईआरटी से पूछा हुआ है कि आर्कियोलॉजिस्ट को डिस्कवर हुआ, बहुत सारे सील्स हुआ, और उस सील्स जो है सो सील्स मैंने भी बात किया था, स्टेटाइट के सील्स मिले हैं, अगाटे के मिले हैं, चर्ट के मिले हैं, कॉपर के मिले हैं, टेराकोटा के मिले हैं, ये हमको आप बताएं। उस पर कुछ एनिमल्स हुआ करते थे जो यूनिकॉर्न, यूनिकॉर्न, रिनोशोर, है ना, यूनिकॉर्न, रिनोशोर, ठीक है। और देन इसके बाद को क्या मिले हैं, टाइगर भी मिले हैं, एलिफेंट भी मिले हैं, बेशन भी मिले हैं, गोट, बफेलो, ये सब मिले हैं, है ना। गाय का ऐसा कुछ भी कहीं पे भी नहीं मिला है, ठीक है। वन हॉर्न एनिमल जिसको यूनिकॉर्न बोलते हैं, वन हॉर्न एनिमल। कुछ प्लांट के भी सीन वहाँ पे मिले हैं, है ना, जो सेल्स वगैरह थे वहाँ पे कुछ प्लांट के भी सेल्स मिले हैं, समझ में आ गया। कुछ लिंगाज भी मिले हैं, है ना। एक पॉलिश स्टोन होता था जिसको ऐसा माना गया है कि जो शिवा को पूजा करने में सिंबल जो है सो शिवा को माना, शिवा को उस सिंबल में मान करके पूजा करते हैं, है ना। और जो सिल्स होते थे उसको ताबीज टाइप से भी पहना पहना करते थे उस समय में। और जो सिल्स की जो स्टैंडर्ड साइज होती थी हड़प्पन सेल की, वो स्क्वायर होती थी two into two square, two into two square inch की, और स्टेटाइट से बनी होती थी। तो ये सारी आपको याद रखना है सिल्स के बारे में। ये एक्सप्लेनेशन में पूरी एनसीईआरटी से ये कॉपी पेस्ट की हुई है। अगला क्वेश्चन है, कुछ ANCIENT साइट्स हैं और वो पे आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग पूछ रहे हैं, ठीक है। सो लोथल से क्या मिला? डॉकयार्ड मिला। लोथल से क्या मिला? डॉकयार्ड मिला, ठीक है। दूसरा कालीबंगन से क्या मिला? लोथल से डॉकयार्ड मिल गया। अब कालीबंगान से क्या मिला? कालीबंगान से आपको मिला ये लोथल से डॉकयार्ड, कालीबंगान से प्लग फील्ड। अभी हमने जुता हुआ खेत के बारे में बात किया था, ये ठीक है। धोलावीरा से क्या मिला? अभी हमने अभी थोड़ी देर पहले जो बात किए थे, थोड़ी देर पहले हम लोगों ने क्या बात किया था कि धोलावीरा से ये मिली थी an inscription comprising ten large size sign of the Harappan script, ठीक है। ये इसके बारे में थोड़ी बात करते हैं। बनवाली से टेराकोटा रेप्लिका ऑफ प्लग, अभी हम लोग बात किए थे कि बनवाली टेराकोटा रेप्लिका ऑफ प्लग कहाँ से मिला था, तो ये आपको बनवाली से मिला था, ठीक है। अभी हमने बात किया था, क्लियर, ठीक है। बनवाली और चोलिस्तान हमने बात की थी ना, ठीक, तो ये हो गया। अब हम बात करते हैं कि जो टेन साइन वाली बात है वो कहाँ पे मिला है। तो ये टेन साइन वाली जो धोलावीरा पे एक एन इंस्क्रिप्शन मिला है जिसमें दस साइन है और वो सबसे बड़ा इंस्क्रिप्शन मिला है, दस टेन लार्ज साइन, पढ़ तो पाए नहीं कोई, है ना, टेन लार्ज साइन साइन मिला है। मैं आपको पिक्चर भी दिखा दूंगा। ये आपको मिला है धोलावीरा से। वुडन साइन बोर्ड्स है और उसमें दस सिंबल है और हर सिंबल जो है वो कितनी सैंतीस सेंटीमीटर सैंतीस सेंटीमीटर की हाइट है और आपको तीन मीटर लॉन्ग वो पूरा साइन बोर्ड है और सबसे बड़ा साइन बोर्ड वो मिला है। तो ये आंसर हो गया बी। और ये देख लीजिए, ये आपको, ये तो स्क्रिप्ट है, ठीक है, और ये आप देख लीजिए, ये आपको साइन मिली है ऐसा, ठीक है, समझ में आ गया होप। अगला क्वेश्चन है कि regarding the Indus Valley civilization consider the following statement. Indus Valley civilization के बारे में कुछ चीज़ें दी हुई है कि it was predominantly a secular civilization and the religious element though present did not dominate the scene. ये कह रहा है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन सेकुलर थे, सेकुलर सेकुलर थे, धर्मनिरपेक्ष थे और इसमें रिलीजियस तो थे, रिलीजियस एलिमेंट तो थे, लेकिन वो किसी चीज़ को डोमिनेट नहीं करता था। जितनी हम लोगों को इसमें अभी तक जो एक्सकेवेट हुए हैं और उसमें जितनी चीज़ें हमें पता चली है उसमें कि इंडस वैली के लोग जो थे वो पीपल ट्री की पूजा करते थे, नेचर को वर्शिप करते थे, है ना। और वहाँ पे आपको जैसे जैसे जो हड़प्पन ब्यूरियल्स मिले हैं, जो दफनाया गया है, उसमें आपको पोटरी मिली है, ऑर्नामेंट्स मिले हैं, ज्वेलरी मिली है, कॉपर के मिरर्स बिट्स वगैरह मिले हैं। इसका मतलब they they also believe in the after life, कि बाद में मतलब दूसरी जन्म भी होगी उसमें वो बिलीव करते थे, ऐसा हमें प्रतीत हुआ है, ठीक है। तो वो ये बिल्कुल सही है कि वहाँ पे कुछ ऐसा हमें, हमारे पास जितनी इन्फॉर्मेशन आई है उसके, उसके अनुसार से ये वहाँ पे कि वहाँ पे रिलीजन थे बट वो सेकुलर सिविलाइजेशन थे, ठीक है, जिसको जो मन है जिससे उसको पूजा करने का, ये आपको बिल्कुल सही है। दूसरा क्या है, during this period cotton was use for manufacturing textiles in India. बिल्कुल कॉटन सीड जो है सो कॉटन सीड कहाँ से मिली है, मेहरगढ़ से मिली है। मेहरगढ़ में पाँच हज़ार बीसी डेटेड में आपको कॉटन सीड मिली है और ऐसा माना जाता है कि जो वहाँ पे और भी चीज़ें मिली हैं, स्पिंडल्स मिली हैं, है ना, स्पेंडल्स मिले हैं, स्पेंडल होल्स मिले हैं, है ना। जो इंडस वैली के हाउस होते थे वहाँ पे ये सब मिले हैं, जो कॉटन को स्पिन करने में, है ना, वो आपको यूज होते थे। और मेन और वीमेन जो होते थे वो आपको एक सेपरेट तरह की पहनते थे कपड़े, धोती शॉल ये सब पहनते थे, है ना, तो वो कॉटन से बने हुए होते हुआ करते रहे होंगे। सो ये आपको दोनों ये बिल्कुल सही है, तो ये आपको बोथ वन एंड टू होगी। एक चीज़ और है कि जो हड़प्पन लोग जो थे, ये आपको एक्स्ट्रा ये आप ध्यान रखें कि हड़प्पन्स ने प्रॉपर वेट और मेजर भी इन्होंने डेवलप किया था, है ना, बाइनरी सिस्टम में one two four eight sixteen thirty two, और रेशियो जो वेट की होती थी ऐसे होती थी one two four eight sixteen thirty two, और जो small weight measure of sixteen ratio weight thirteen point six three grams. तो ये अभी आप याद रखेंगे। ओके, अब अब हमारा कुछ क्वेश्चन जो है सो आ, ये है कि ऋग्वैदिक आर्यन और इंडस वैली में क्या डिफरेंस है। तो बिफोर इसको शुरू करने से पहले थोड़ा सा हम इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में चीज़ें कुछ कुछ और देख लेते हैं कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में और क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको याद रखने की ज़रूरत है, ठीक है। Okay, so Indus valley civilization में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि और इसके अलावा आप याद रख सकते हैं, जैसे कि फाइंडिंग अगर आप बात कर रहे हैं तो ग्रेट गैनरी कहाँ से मिला है? ग्रेट बात तो आपको पता है कि मोहनजोदारो से मिला है। ग्रेट गैनरी कहाँ से मिला है? वो भी आपको मोहनजोदारो से मिला है। डॉकयार्ड कहाँ से मिला है? लोथल से मिला है। इसके बाद वहाँ पे जो याद रखना है आपको, एक ये मिला है, दो मेल फिगर मिला है, एक टॉर्सो मिला है, टॉर्सो है ना, जो रेड सैंड स्टोन में, ठीक है, एक टॉर्सो मिला है, और एक आपको जो दाढ़ी वाले मैन मिले ना, प्रिस्ट जिसको बोल सकते हैं, है ना, बर्डेड मैन मिला है, ठीक है, ये स्टेटाइट से बना हुआ है। इसके बाद एक ब्रॉन्ज की चीज़ें मिली हैं, डांसिंग गर्ल, डांसिंग गर्ल मिली है, डांसिंग गर्ल मिली है। आ, ऐसा माना जाता है कि लॉस्ट वैक्स टेक्निक से बनाई गई होगी, ठीक है, ये याद रख लीजिए आप, है ना। इसके बाद कॉपर का डॉग मिला है, कॉपर का डॉग मिला है, है ना, और ब्रोंज का बुल मिला है, है ना, ब्रोंज का बुल मिला है, यह आपको कालीबंगान से मिला है। और कॉपर डॉग कहाँ से मिला है? लोथल से मिला है, ठीक है। तो ये आपको, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब इसमें और क्या याद रख सकते हैं आप इसमें, मदर गॉडेस का आप याद रख सकते हैं, मदर गॉडेस का याद रख सकते हैं। टॉय कुछ कुछ मिले हैं, टॉय कार्ड्स वगैरह मिले हैं, है ना, टॉय कार्ड्स वगैरह भी मिले हैं वहाँ पे। इसके बाद आप इसमें याद रख सकते हैं कि जो पॉटरी, रेड क्ले की पॉटरी भी मिली है वहाँ पे बहुत सारे जगह पे। एक परफोरेटेड पॉटरी भी मिली है जिसमें छेद हुआ करता था ना, परफोरेटेड पॉटरी है ना, ये भी मिला है, ठीक है। बेड्स मेकिंग मैंने चन्हूदारो और लोथल बाय ने बात कर ली हुई है। इसके बाद स्पिंडल होल्स भी मैंने आपको बता दी है। हड़प्पन स्क्रिप्ट मैंने आपको दिखाई दी है कि हड़प्पन स्क्रिप्ट ऐसी हुआ करती थी, है ना। और ये भी मैंने बता दिया कि राइट टू लेफ्ट और फिर लेफ्ट टू राइट लिखते थे, है ना। इसके बाद मेजोरिटी जो थे वो रेट राइट टू लेफ्ट लिखा करते थे। तो बस इतना आप याद रखिए, बाकी और कभी क्वेश्चन आएंगे तो विल सी दैट क्वेश्चन, ठीक है। इंडस वैली पे और भी क्वेश्चन आएंगे तो हम लोग ज़रूर देखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि with reference to the differences between the culture of Rigvedic Aryan and Indus Valley people, है ना, क्या डिफरेंस थी ऋग्वैदिक आर्यन और इंडस वैली पीपल में। Which of the following statement is are correct? Rigvedic Aryans use to coat of mail and helmet in warfare, whereas the people of Indus Valley civilization did not leave any evidence using them. बोलते हैं कि ऋग्वैदिक जो आर्यन हुआ करते थे वो वॉर के समय में, वॉर के समय में आ, हेलमेट पहनते थे, है ना, और कवच पहनते थे, हेलमेट और कोट पहनते थे युद्ध करने के लिए। बट इंडस वैली सिविलाइजेशन में ऐसा कोई हमें एविडेंस मिला नहीं है। तो ये बिल्कुल सही है कि ऐसा कोई हमें एविडेंस मिला नहीं है, ठीक है। ऋग्वैदिक के समय में आपको सोर्ड्स वगैरह, तलवार, एरोज, बोज वगैरह सबकी भी मिली है, तो ये बिल्कुल पहला सही है। Rigvedic Aryan knew gold, silver and copper, whereas Indus Valley people knew only copper और आयरन। इंडस वैली सिर्फ कॉपर आयरन को जानते थे और ऋग्वैदिक आर्यन जो है सो गोल्ड, सिल्वर ये सब जानते थे। ये गलत है। हड़प्पन मेन भी जो ऑर्नामेंट्स पहनते थे वो गोल्ड और सिल्वर के होते थे, तो वनली जो लिखा हुआ है ये आपका गलत हो गया। तीसरा है कि Rigvedic Aryans had domesticated the horse, whereas there is no evidence of Indus Valley people having been aware of this animal. बिल्कुल सही बात है, ऐसा कोई एविडेंस नहीं है। हालांकि कुछ जो ऑथर हैं वो कहते हैं कि हॉर्स की एविडेंस थी, बट UPSC जो मानती है वो कि हॉर्स की एविडेंस नहीं थी, तो उन्होंने वन एंड थ्री को सही माना हुआ है, ठीक है। ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि at the bank of which of the following river was the battle of ten kings fought in the early Vedic. Early Vedic period में होती है लड़ाई बैटल ऑफ टेन किंग्स, वो किस नदी के किनारे होती है, ठीक है ना। तो हमारी कंट्री का नाम जो पड़ी है क्या है, भारतवर्ष। ये आपको पड़ी है, भरत करके एक ट्राइब होते थे, भरत एक ट्राइब होते थे जिसका नाम ऋग्वेद में मेंशन है, और ऋग्वेद में मेंशन है, और भरत के नाम पे हमारा देश का नाम भारत पड़ा। तो इसमें battle of ten kings, battle of ten kings या इसको हम लोग बोलते हैं दस राजन युद्ध, दस राजन युद्ध भी बोलते हैं, ठीक है। ये आपको कौन कौन सी ट्राइब के बीच में हुई है, एक ट्राइब थी इसमें, किसके किसके बीच में हुई है, एक ट्राइब थी भरत ट्राइब, ठीक है। सो भरत ट्राइब हुआ करती थी, भरत ट्राइब, और भरत ट्राइब को लीड कौन कर सकते हैं, भरत ट्राइब को लीड करते थे बाई किंग, किंग क्या था, सुदास, ठीक है, सुदास। और बाकी इनकी लड़ाई होती है वर्सेज किसकी लड़ाई होती है, दस लोग, दस अदर ट्राइब्स के। उस दस ट्राइब में कौन कौन से ट्राइब होते हैं याद रखिए, पुरु, पांच पहले याद रखिए, पुरु, यदु, है ना, तुर्वशा, अनु और द्रुह्यु, द्रुह्यु, पांच ये, और पांच होते थे अलीना, हाँ स्पेलिंग के लिए टेंशन मत लेना, है ना, पक्ता, वलनाज, शिवा और विष्णिन। तो मैंने ये क्यों अलग अलग लिखा है, क्योंकि जो पहला पांच ये था, ये पांच जो हुआ करते थे वो होते थे, ये बोला जाता थे आर्यन ट्राइब्स थे। तो ये जो दस लोग लड़ाई कर रहे थे भरत ट्राइब के साथ, ये दस ट्राइब जो लड़ाई कर रहे थे, सो आर्यन ट्राइब होते थे, ये पांच आर्यन ट्राइब थे, और ये जो है तो नॉन आर्यन ट्राइब होते थे, नॉन आर्यन ट्राइब, ठीक है। तो ये इसकी लड़ाई होती है और इसमें जीतता कौन है? बेसिक भरत जीतेंगे, भरत जीतेंगे। इस बैटल को कौन जीतता है? भरत। और ये जो लड़ाई होती है वो परुसनी रवि रिवर के किनारे होते हैं, परुसनी रवि, परुसनी रिवर के किनारे, जिसका अभी नाम है रावी, ठीक है। होप आपको ये समझ में आया होगा, इससे ज़्यादा इसमें याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, कुछ रिवर है उसकी जो मॉडर्न नेम क्या है ये पूछ रहा है, ठीक है। सो एक है दृष्टद्वती, दृष्टद्वती, दृष्टद्वती जो है, वैसे आप जहाँ भी देखेंगे दृष्टद्वती घाघर रिवर का दिखाएगा, दृष्टद्वती जो है सो चौटंग रिवर का है। चौटंग रिवर जो है सो शिवालिक हिल से निकलती है और वो सरस्वती का है ना, सरस्वती का वो जो है ट्राइब्यूटरी है, और वो बाद में फिर घग्गर रिवर की ट्राइब्यूटरी हो जाती है, ठीक है। तो ये इसलिए घग्गर भी लिखा होता है, तो आप वही आंसर लिखेंगे। देन अस्कनी की अगर बात करें, जो अस्कनी है वो चेनाब है, आ, वितासा जो है वो झेलम है, और परुषिनी जो है रवि है। सो आंसर तो ये भी हो गई। इसके अलावा इंडस को, इंडस जो अभी इंडस नेम है, अभी का नाम जो इंडस है वो उस समय ऋग्वेद में नाम है उसका, ऋग्वेदिक नाम सिंधु है ना। इसके बाद जो ब्यास है अभी उसका नाम होते थे विपाशा, विपाशा। देन जो सतलज है, है ना, सतलज याद रखेंगे आप, उसको सुतुद्रु बोलते थे। गोमती जो है अभी जिसका नाम गोमती है उसका गुमल नाम हुआ करता था। कुर्रम जो नदी है, है ना, कुर्रम नदी है उसको करुमु बोलते थे, है ना। और दृश्वद दृश्वदती जो है वो आपको घग्गर बोलते थे, चौ, चौटंग रिवर, ठीक है। ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि who among the following was a Brahmavadini who compose some hymns of the Veda. Veda के कुछ हैम्स को लिखी है, है ना, कंपोज किया है, वो ब्रह्मवादिनी क्या होता है? सो ब्रह्मवादिनी जो होता है हिंदू फिलोसफी में ब्रह्मवादिनी को विमेन एसेटिक को बोलते हैं ब्रह्मवादिक, है ना, ठीक है। जो विमेन के पास में बहुत हाईएस्ट फिलोसफिकल नॉलेज और ब्राह्मण का हाईएस्ट फिलोसफिकल नॉलेज होगा उसको बोलते हैं ब्रह्मवादिनी। तो जो विमेन थी, जो विमेन पोएट्स थी, है ना, जिसको इंटेलेक्चुअल, जो जिनको स्पिरिचुअल और इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट ज़्यादा हुई थी मेन के, मेन के जैसा, वो कौन कौन थी? तो याद रखें कौन था? अपाला, विश्ववड़ा, घोष, लोपमुद्रा और गार्गी। ऋग्वैदिक पीरियड में ये वीमेन थी जिनको ज़्यादा नॉलेज थी, है ना, ठीक है, वीमेन पोएट्स वगैरह थी। इसमें लोपमुद्रा एक ब्रह्मवादिनी थी जो कुछ हेम जो है सो वेद के कुछ हेम को क्या की है, कंपोज की है। तो ये इतना ध्यान रखेंगे, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि the religion of early Vedic Aryan, early Vedic Aryans जो होते थे उसकी रिलीजन क्या होती थी? क्या वो भक्ति है ना, रिलीजन क्या थी अर्ली वैदिक आर्यन की? भक्ति। अर्ली वैदिक का क्या थी? भक्ति या इमेज वर्शिप हम यज्ञ, यज्ञ या नेचर और को पूजा करते थे और यज्ञ करते थे, या नेचर को करते थे और भक्ति करते थे। तो इसमें आपको इमेज वर्शिप भी करने लगे थे अर्ली वैदिक आर्यंस के लोग और यज्ञ भी करते थे। तो बिल्कुल बी आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है the river most mention in early Vedic, early Vedic literature में सबसे ज़्यादा कौन सी रिवर का मेंशन है? ठीक है, देखो अर्ली वैदिक में लिखा हुआ है कि जो आर्यन थे वो आर्यन जो सेटल थे वो आपको सप्त सिंधु पे थे। Sapta Sindhu. Now what is Sapt Sindhu? Land of seven river, land of seven river. तो कौन कौन सी रिवर थी? One is the Sindhu, then अभी उस समय का नाम रखते हैं विताशा, वितस्त जो झेलम, अस्किनी जो चेनाब, then Parushni, Parushni, Ravi, Vipasha, Vipasha, Beas, Shatadri, Shatadri और सरस्वती जो घाघर है ना, सरस्वती। और ये अभी के समय में जो पंजाब हरियाणा रीजन है, है ना, अफगानिस्तान पंजाब हरियाणा रीजन है, वो रीजन ये हुआ करती थी। तो सबसे ज़्यादा जो है वो मेंशन था सिंधु को, इंडस को, है ना। और सरस्वती को होली रिवर माना जाता था, है ना, मोस्ट होली रिवर, ठीक है। और सरस्वती जो वैली थी उसको बोलते थे ब्रह्मव्रत, ब्रह्मवर्त। इतना काफ़ी है, है ना, एक्सप्लेनेशन है। आर्यन क्या है? The term Aryan denotes, the term Aryans क्या था? एक इथनिक ग्रुप है कि घुमंतु लोग हैं, नोमाडिक पीपल है, कि स्पीच ग्रुप है, कि सुपीरियर रेस है, ठीक है। तो आर्यन जो है सो लिंग्विस्टिक टर्म है जो एक स्पीच ग्रुप को डिनोट करती है। वो स्पीच ग्रुप जो है वो इंडो यूरोपियन यूरोजन ओरिजिन का है, है ना, ठीक है। So this is a speech group, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि which one of the following four Vedas contains an account of magical charm and spell. कितनी वेदा होते हैं? चार वेद होती है। One is the Rigveda, one is the Samaveda, Yajurveda, Yajurveda और अथर्ववेद। अब इन सब में चार चीज़ें होती है, सारे वेद में चार चीज़ें होती है। वन इज द ब्राह्मण, संहिता, अरण्यक, अरण्यकाज और उपनिषद, ये सब में होते हैं। ऋग्वेद के संहिता, ऋग्वेद के ब्राह्मण, ऋग्वेद के अरण्यका, ऋग्वेद के उपनिषद, सामवेद के संहिता और यजुर्वेद में दो तरह की हैं, माने ये तो हैं ही, ये चारों तो सब में होंगे, ये सब में ये चारों होंगे, ठीक है। यजुर्वेद में दो मेन है, one is the Krishna Yajurveda, Krishna, और वन is the Shukla Yajurveda, ठीक है, याद रखना है। और ये जो आपकी यजुर्वेद है उसमें आपको बात करते हैं, आपको किसकी बात करते हैं, मैजिकल चार्म और स्पेल्स की। किसमें बात करते हैं, यजुर्वेद में बात करते हैं, ठीक है, समझ में आ गया, क्लियर, ठीक है। सामवेद में सॉन्ग्स वगैरह की है, है ना, सॉन्ग्स वगैरह की बात है, ठीक है। यजुर्वेद में रिचुअल्स वगैरह की बात है, है ना। कृष्ण मतलब ब्लैक यजुर्वेद, शुक्ल मतलब व्हाइट यजुर्वेद। अथर्ववेद में क्या है, ठीक है, जो जितने भी एवरीडे के रिचुअल्स है, जैसे शादी हो गई, फनरल्स हो गई, है ना, और मैजिक, मैजिक भी आपकी अथर्ववेद में आती है, ठीक है, ठीक है। तो ये गलत बोला था मैंने, यजुर्वेदा it's a Atharvaveda, ठीक है। ये आपको एक्सप्लेनेशन, इसको पढ़ लेना आप, ठीक है। So that's all about the your first day class of history. हम लोग आगे जो है सो और भी चीज़ें पढ़ेंगे, क्रोनोलॉजी में पढ़ेंगे। अभी हम लोग इंडस वैली पढ़े, फिर इसको ये पढ़े, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसा करते चले जाएंगे, आगे बढ़ते चले जाएंगे। नेक्स्ट जो हम लोग करते हैं डेली current affairs, और current affairs भी जो हम लोग करेंगे वो हिस्ट्री के जो न्यूज़ में है, हिस्ट्री के जो कुछ भी न्यूज़ में है उसको करेंगे, ठीक है, ठीक है। जो पांच जो हम लोग करते हैं देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि पारसनाथ पर्वत जो है सो न्यूज़ में था, वो कहाँ पे लोकेटेड है, पारसनाथ पर्वत, ठीक है। तो अभी कुछ दिन पहले जो एक आपको पता होगा जैन धर्म में एक सम्मेद शिखर होते हैं, सम्मेद शिखर, ठीक है ना, सम्मेद शिखर वो वही वो है पारसनाथ पर्वत, उसको बोलते हैं। पारसनाथ पर्वत पे एक सम्मेद शिखर जी हैं, ठीक है। ये आपको गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट, गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे, झारखंड में है, ठीक है। तो ये आंसर तो इसका झारखंड में हो जाएगा। और ये क्यों न्यूज़ में है, क्योंकि जो प्रोटेस्टर्स वगैरह हैं यहाँ पे झारखंड गवर्नर ने वहाँ की जो विजिटर्स हैं, है ना, वो उसमें कुछ क्या कहते हैं, उसमें कुछ में, उसमें, उसमें कुछ चेंज किया है, ठीक है, क्लियर। अब ये लोग ना जो प्रोटेस्टर्स हैं वो क्यों हल्ला कर रहे थे, क्यों डिमांड क्या कर रहे थे, एक्चुअली झारखंड गवर्नमेंट ने क्या कहा, इसको टूरिज्म प्लेस बना दिया है ना, रिलीजियस टूरिस्ट डेस्टिनेशन बना दिया। तो इसमें ऐसा इन लोगों का जो जैन वाले हैं वो लोग कहते हैं कि अगर ऐसा गवर्नमेंट ये करती है तो उससे क्या हो जाएगा कि वहाँ पे, वहाँ पे जो है जो सेक्रेड जैन कम्युनिटी जिसको सेक्रेड मानते हैं उसका जो है सो आ, क्या हो जाएगा, उसमें वहाँ की डेमोग्राफी चेंज हो जाएगी, है ना। तो ये जो इनकी जो उनकी जो सेक्रेड प्लेस जैन वाली है उनकी डेमोग्राफी चेंज हो जाएगी अगर इसको हम लोग टूरिज्म टूरिस्ट डेस्टिनेशन घोषित कर देंगे तो। तो उसी के लिए हल्ला कर रहे थे कि भाई इसको जो है सो टूरिस्ट डेस्टिनेशन ना घोषित करें। ऐसा माना जाता है कि जो 24 तीर्थंकर है उसमें से 20 लोगों को साल्वेशन वहीं पर मिला है, ठीक है। और उनका नाम भी 23वां तीर्थंकर जो है पार्श्वनाथ के नाम पे है। बाकी हम डिटेल जैन में, जैनिज्म में पढ़ेंगे सारी चीज़ें, है ना, ठीक है। ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, ये न्यूज में था कि ancient monuments and archaeological sites and remains act के बारे में कुछ न्यूज में था, है ना। तो ये A M A S R act है, ancient monuments and archaeological site remains act, तो इसके बारे में कुछ पूछा जा रहा है कि क्या सही है। So the ancient monuments and archaeological sites and remain A M A S R act regulates the provis preservation of monuments and archaeological site of national importance in India. ये तो आपको समझ में ही आ गया होगा कि ये जो हमारी आपको जो एक्ट है वो इसीलिए आया होगा कि जो हमारी कंट्री में जो नेशनल इंपॉर्टेंस के आर्कियोलॉजिकल साइट्स है, मॉन्यूमेंट है, उसको क्या करना है, उसको रेगुलेट्स करना, उसको प्रिजर्व करने के लिए आया होगा। तो ये तो बिल्कुल सही है। The archaeological survey of India which is under the aegis of union ministry of culture function under the A M S R act. तो बिल्कुल ये भी सही है, आपको आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया इसके अंदर में काम करती है। The act protest protects monuments and site that are more than hundred year old, जो 100 साल से ज़्यादा उम्र के हैं, including cemeteries, inscriptions, step wells, rock cut caves. बाकी इसमें सारी चीज़ें आती हैं, रॉक कट केव्स भी आएंगी, स्टेप वेल्स भी आएंगी, इंस्क्रिप्शन और सिमेट्रीज भी आती हैं। तो ये सारी बिल्कुल सही है, है ना। इवन कैनन्स हो गया, पिलर्स हो गया, ये सब जो भी हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस है जो 100 साल से पुराने हैं वो सब जो है सो उस सबको प्रोटेक्ट करता है। तो ये बिल्कुल तीनों का तीनों सही है, ये न्यूज में था। This is the explanation. अगला क्वेश्चन है, फिर से है शत्रुंजय की पहाड़ी। शत्रुंजय पहाड़ी जो जैन के लिए होली साइट है, पार्श्वनाथ वही पर्वत जैन के लिए है, तो वो भी न्यूज में था। वो क्यों न्यूज में था? शत्रुंजय, है ना। जैन कम्युनिटी प्रोटेस्ट कर रहे हैं, कहाँ पे? गुजरात में, गुजरात में और राजस्थान, मध्य प्रदेश, सब जगह प्रोटेस्ट कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो दो उनकी होली साइट्स हैं, one is the Sammed Shikhar ji जो कहाँ पे था, झारखंड में, और एक जो है शत्रुंजय हिल जो पलटाना गुजरात में है। और ये कहते हैं कि इसको भी आपको, इसको भी अगर इसकी होलीनेस, पवित्रता को मेंटेन करना है तो यहाँ पे इसको प्रोटेक्ट, इस एरिया को प्रोटेक्ट कीजिए, सबको एंट्री मत दीजिए, है ना, इसको टूरिज्म प्लेस मत बना, टूरिस्ट डेस्टिनेशन मत बनाइए। तो ये भी आंसर इसका गुजरात होगा, शत्रुंजय और पार्श्वनाथ ये न्यूज में था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, consider the following statement. Ganga Sagar Mela होती है, कहाँ पे होती है गंगा सागर मेला? गंगा सागर मेला वेस्ट बंगाल में होती है, वेस्ट बंगाल में, है ना। तो चीफ मिनिस्टर जो वेस्ट बंगाल की थी वो अभी हाल में कहा है सेंटर को कि इसको नेशनल स्टेटस बनाइए, नेशनल स्टेटस दीजिए। जो हर साल जो गंगा सागर मेला होता है उसको नेशनल स्टेटस देने के लिए यहाँ पे लाखों हिंदू पिलग्रिम्स आते हैं। यहाँ पे जो जो सागर आइलैंड है उसको विजिट करने के लिए। इसमें क्या होता है कि यहाँ पे गंगा और बे ऑफ बंगाल दोनों मिलती है, जो वहाँ पे नहाते, नहाने के लिए जाते हैं लोग, है ना, मकर संक्रांति के दिन में। तो Ganga Sagar Mela is religious event celebrated in the West Bengal, बिल्कुल सही है। Pilgrim visit Sagar islands and take a dip at the confluence of the Ganga and Bay of Bengal on the occasion of Makar Sankranti. Makar Sankranti के ओकेजन पे गंगा और बे, बे ऑफ बंगाल ये में जो आपको जो उसकी कन्फ्लुएंस है जो मिलती है, गंगा और सागर का जहाँ मिलन होता है वहाँ पे नहाते हैं, ठीक है। Like Kumbh Mela it has been accorded, नहीं ये कुंभ मेला को मिला हुआ है नेशनल स्टेटस, इसको नहीं मिला हुआ है। इसलिए चीफ मिनिस्टर जो वेस्ट बंगाल की ममता बनर्जी हैं उन्होंने सेंटर को ये कहा है कि भाई इसको नेशनल स्टेटस घोषित किया जाए। So one and two is the answer, explanation. अगला है, देखिए ये है अंकोर वाट मंदिर के बारे में क्या सही है। अंकोर वाट मंदिर न्यूज में था, है ना। So Angkor Wat is a temple complex in Vietnam, नहीं ये वियतनाम में नहीं है। अंकोर वाट जो है वो आपको कंबोडिया में है। कहाँ पे है? कंबोडिया में, है ना। और पूरे वर्ल्ड में one of the largest monuments पूरे वर्ल्ड में है, है ना। One of the largest religious monuments in the world, है ना। ये शुरुआत में as a Hindu temple god Vishnu के लिए किया गया था, गॉड विष्णु, है ना, इट, ठीक है ना, Hindu temple dedicated to the god Vishnu, ठीक है। बाद में इसको बदल दिया गया बुद्धिस्ट टेम्पल में, बुद्धिस्ट टेम्पल में ट्वेल्थ सेंचुरी के एंड में। ये बनाया था खमेर किंग थे, खमेर किंग, उसका नाम था सूर्यवर्मन, सूर्यवर्मन द्वितीय, है ना। समझ में आ गया, ठीक है। ये अभी जो अगर बात करें तो यशोधरनपुर, अभी प्रेजेंट डे जिसको अंकुर बोलते हैं, वो खमेर एम्पायर जो थी, खमेर एम्पायर की क्या थी, राजधानी हुआ करती थी। द्रविडियन स्टाइल में ये बनाई गई हुई है, है ना। और इसमें जो रामायण और महाभारत की जितनी एपिसोड्स हैं उसके स्कल्पचर्स पूरे डिपिक्टेड किए हुए हैं। सो अंगोर वाट कंबोडिया में है। The temple is constructed in the Dravidian style, बिल्कुल सही है। And the sculpture depicts episode from the Ramayana and Mahabharata, ये भी बिल्कुल सही है। It was transform into Buddhist temple towards the end of, पहले ये विष्णु की टेम्पल हुआ करती थी और बाद में इसको कन्वर्ट कर दिया गया बुद्धिस्ट टेम्पल में। तो दो और तीन सही है। इसके अलावा आपको याद रखना है कि खमेर एम्पायर जो है ये बनाई थी इसको, इसके जो कौन थे, इसकी राजधानी कहाँ पे थी, यशोधरपुर, यशो यशोधरापुर, यशोधरापुर इसके होते थे, जो अभी, जिसको अभी प्रेजेंट डे अंकुर है। और ये कौन बनाया था, सूर्यवर्मन द्वितीय। समझ में आ गया होगा होप, ठीक है, एक्सप्लेनेशन है। Okay, so that's all about the CSAT, ये current affairs portion. Now let's start with the five question जो हम लोग सी सेट का करते हैं। उसमें आज की जो सी सेट की टॉपिक है, उस टॉप आज की जो सी सेट की टॉपिक है उसमें आपको एल सी एम जो वाले टाइप के क्वेश्चंस हम लोग करेंगे, ठीक है। सो एलेवेंथ नंबर सिस्टम का ये एलेवेंथ पार्ट है, थर्टीन पार्ट हम लोगों को नंबर सिस्टम में करने थे, ठीक है। सो एल सी एम के क्वेश्चन है इसमें।
पांच पर्सन है, बुलेट को फायर करते हैं छः सेकेंड पे, सात सेकेंड पे, आठ सेकेंड पे, नौ सेकेंड पे, बारह सेकेंड पे रिस्पेक्टिवली, ठीक है। The number of times they would fire the bullet together at the target in an hour. एक घंटे में कितनी बार वो बुलेट को एक साथ करेंगे। देखिए एक घंटा में पहले तो हमें दिया हुआ है कि छः सेकेंड और सात सेकेंड है, तो पहले तो एक एक आवर में सिक्सटी मिनट और हर मिनट में सिक्सटी सेकेंड, तो टोटल थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स आपके होते हैं एक आवर में। अब हम मान लीजिए कि हमको क्या करना है कि अगर ऐसी चीज़ें हो रही है तो लीजिए एलसीएम छः सात एक साथ कितने बजे होगा वो उस पर पूछ रहा है, पहले कितने मिनट पे एक साथ होगा, ठीक है। तो इसकी एलसीएम अगर हम लेते हैं तो two three seven four seven, ये नाइन है, नाइन है और ये सिक्स, फिर ये दो से फिर आ जाएगा three seven two nine three, फिर थ्री से देख लीजिए one seven two three one, ठीक है। अब ये सेवन टू जा फोर्टीन, थ्री जा फोर्टी टू और इंटू ट्वेल्व, ठीक है। सो ये होती है फाइव हंड्रेड फोर, ठीक है। मतलब पाँच सौ चौथा सेकेंड पे, फाइव हंड्रेड फोर सेकेंड पे, है ना, एक बार में, एक बार दोनों, एक बार सारे लोग साथ बुलेट करेंगे, ठीक है। ये छः सेकंड के इंटरवल पर एक सात पे, एक आठ पे, तो पाँच सौ चारवें सेकंड पे, है ना, एक दो तीन चार पाँच, पाँच सौ चारवें सेकंड पे ये एक दो तीन चार पाँचों लोग एक साथ बुलेट को फायर करेंगे। तो पाँच सौ चार पे, तो फिर दस सौ कितने पे, दस सौ आठ पे करेंगे दूसरा, है ना। तो इसी तरह अगर बात करें तो अगर हमारे पास में छत्तीस सौ सेकेंड है, है ना, एक घंटे में कितनी बार साथ होगा, तो ऐसे करके ऐसे टोटल हो जाएंगे आपको। अगर हम छत्तीस सौ में डिवाइड कर दें फाइव हंड्रेड फोर को, तो ये आपको अराउंड सेवन पॉइंट समथिंग आएगा, सेवन पॉइंट समथिंग आएगा। तो इसका मतलब सात बार कम से कम, अगर हम लोग पॉइंट का तो कुछ होगा नहीं, तो सात बार एक घंटे में वो सब दो, वो सारे लोग पांचों के पांचों लोग साथ में आपको बुलेट फायर करेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन था, ये एलसीएम के क्वेश्चन है। फिर से देखिए इस टाइप का क्वेश्चन है कि एक घंटी है जो हर अठारह मिनट पे बजता है, एवरी एटीन मिनट पे बजती है, और a second bell rings every चौबीस, और दूसरा घंटी चौबीस मिनट पे, तीसरा घंटी बत्तीस मिनट पे। इफ़ ऑल द थ्री, मतलब एक बार पहला बार घंटी बजता है अठारह मिनट पे, पहले जैसे क्वेश्चन है, दूसरा चौबीस मिनट पे, तीसरा बत्तीस मिनट पे, ऑल द थ्री, अगर मान लीजिए कि आठ बजे तीनों की घंटी बजी, है ना, तीनों की घंटी बजी, मतलब तीन बेल है ए बी सी, ठीक है। तो ये हर अठारह मिनट पे बजता है, ये हर चौबीस मिनट पे बजता है, ये हर थर्टी टू मिनट बजता है। मान लीजिए कि सब ना एक बार आठ बजे शुरू हुआ, तो आपको मैं सिंपल सा एक बताता हूँ कि आठ बजे अगर शुरू हुआ मॉर्निंग में, तो फिर ये कब साथ में बजेगा। तो ये तो आठ बजे अगर शुरू हुआ तो दोबारा अठारह मिनट के बाद तो आठ बज के अठारह मिनट पे हो जाएगा, या आठ बज के चौबीस मिनट पे फिर दोबारा करेगा, ये आठ बज के बत्तीस मिनट पे करेगा। तो कौन ऐसा टाइम होगा जिसमें ये टाइम जो होगी तीनों की सेम होगी। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, लेंगे हम लोग एलसीएम। तो अठारह, चौबीस और बत्तीस का जो एलसीएम लेंगे आप, तो कितनी होगी, two nine twelve sixteen, two nine six eight, ठीक है, ठीक है। थ्री से करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन, वन और ये फोर।
दूना दो सौ अट्ठासी, तो इसकी एलसीएम हो गई, सबको मल्टीप्लाई कर दीजिए, दो सौ अट्ठासी हो गई। नाउ दो सौ अट्ठासी, दो सौ अट्ठासी मिनट पे, दो सौ अट्ठासी मिनट पे ये जो है सो आपको सब सात बजेंगी, है ना, दो सौ अट्ठासी मिनट। तो दो सौ अट्ठासी मिनट मतलब कितने आवर हो गए, तो दो सौ अट्ठासी में एक घंटे में साठ मिनट, तो दो सौ अट्ठासी मिनट में सिक्स इंटू फोर, तो चार आवर, फिर बचा कितना, दो सौ अड़तालीस, तो चार घंटे अड़तालीस मिनट के बाद फिर से वो बजेगा। तो आठ बजे अगर पहला बज रहा है तो दूसरा कितने, बारह बज के अड़तालीस मिनट पे बजेगा। होप आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इस टाइप के भी क्वेश्चन पूछते हैं और इस साल टी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में भी पूछा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देख लीजिए ये क्वेश्चन कि जोसेफ जो है विजिट करता है टेम्पल। जोसेफ कहाँ कर रहा है, टेम्पल को विजिट कर रहा है और टेम्पल को विजिट करता है पाँचवा दिन, हर पाँचवें दिन पे विजिट करता है, मतलब आज किया फिर पाँचवें दिन पे, चौबीसवें दिन पे करता है। कौन, हर्ष। और जैसे देखिए जोसेफ, हर्ष और सुमित, तो जोसेफ हर पाँचवें दिन पे और ये चौबीसवें दिन पे और सुमित जो है सो नौवें दिन पे करते हैं। अगर मान लीजिए कि तीनों जो है सो संडे को मिला, मतलब संडे को, संडे को मिला, ठीक है, तो अब संडे को मिला तो अब फिर कब मिलेगा, अगेन द सेम थिंग, क्या करना है आपको, आ, पाँच, चौबीस और नौ, ठीक है, तो पाँच और चौबीस और नौ को एलसीएम ले लीजिए। जब एलसीएम लीजिएगा आप तो इसमें तीन से करेंगे पाँच, ठीक है, पंद्रह, तीन सौ साठ, तो एलसीएम जो हो गई मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगी थ्री सिक्सटी, मतलब तीन सौ साठवें दिन ये तीनों, जैसे आज ये अगर साथ गए संडे को तो तीन सौ साठवें दिन ये फिर से साथ जाएंगे। तो तीन सौ साठ दिन में, तीन सौ साठ दिन में आप हमको बताइए कि देखिए, देखिए अगर संडे है तो फिर संडे आ जाएगा सात दिन के बाद, है ना, आठवें दिन, ठीक है। तो तीन सौ साठ को क्या हम लिख सकते हैं, फिफ्टी वन, ठीक है, fifty one into seven plus three, मतलब ये तो संडे आ जाएगा, फिफ्टी वन इंटू सात मतलब कि सात दिन के बाद तो फिर बार बार संडे आएगा, लेकिन संडे के बाद हमारा तीन दिन बच रहा है, ठीक है। समझ में आ गया, समझ में आ गया कि जो, ये जो आपको तीन सौ सत्तावनवां दिन होगा वो तो फिर से संडे ही होगा। तीन सौ साठ दिन में तीन सौ हर सात दिन के बाद आएगा ना, तो तीन सौ सात, तीन सौ सत्तावनवां दिन जो होगा वो संडे होगा। तो फिर तीन सौ अंठावनवां दिन कौन सा होगा, मंडे। उनसठवां दिन के कौन सा होगा, ट्यूसडे। और तीन सौ साठवां दिन कौन सा होगा, तो वेडनेसडे। मतलब इसके बाद जो मिलेगा वो वेडनेसडे को मिलेगा। होप आपको ये समझ में आया होगा। वाई सात से मैंने मल्टीप्लाई किया है क्योंकि हर सात दिन के बाद तो फिर संडे आ जाएगा, तो उसको हम लोग कैंसिल करते गए, तो जो ऑड डे होगी वही हम लोगों को देखा है। तो तीन सौ सत्तावनवां डे संडे के तीन सौ सत्तावन डिविजिबल बाई द सेवन, बाकी जो बचा वो तीन, तो ये वेडनेसडे आंसर होगा।
ठीक है, तो एक तो इस टाइप के क्वेश्चन है। एक ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन जो है सो आपको 2023 में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, वो क्वेश्चन आप देखिए। तो ये जो क्वेश्चन है आपको जो पूछा हुआ है कि there are three traffic lights, क्या है कि तीन ट्रैफिक लाइट है, थ्री ट्रैफिक लाइट है, each signal changes colours from green to red and then from red to green, मतलब ग्रीन से रेड और रेड से फिर ग्रीन, समझ में आ गया? तो ग्रीन से रेड होता है और रेड से फिर ग्रीन होती है। क्लियर? तो ये तो समझ गए। द फर्स्ट सिग्नल टेक 25 सेकेंड, पहला जो है 25 सेकेंड लगता है, दूसरा 39 सेकेंड लगता है और तीसरा 60 सेकेंड लगता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि it's talking about the second. Clear? अब क्या है, to change the colour from green to red the duration for green and red colours are same. दो बजे, दो बजे सब सेम है, दो पी एम पे सारा सेम है। तो अब आपसे पूछ रहा है ये कि they together turn green at what time will they change to green next time, एक साथ कब होगा? यही सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा है, ज़्यादा इसमें दिमाग नहीं लगानी है, है ना? क्लियर? ठीक है, समझिए, फिर से समझिए। तीन ट्रैफिक सिग्नल है और हर सिग्नल जो है सो पहले ग्रीन से रेड होता है, ग्रीन से रेड होता है और फिर रेड से ग्रीन होता है। ठीक है, अब ये कह रहा है कि पहला सिग्नल जो है एक 25 सेकेंड लगाता है, दूसरा उनचालीस सेकेंड लगाता है, तीसरा 60 सेकेंड लगाता है ग्रीन से रेड होने में। ग्रीन से रेड होने में ये इतना टाइम लगाता है। ठीक है, 25 सेकेंड, उनचालीस सेकेंड और 60 सेकेंड। अब कह रहा है कि duration of green and red colours are same, और ग्रीन और रेड कलर की ड्यूरेशन जो है जलती जो है वो ड्यूरेशन सेम है, है ना। दोनों अगर 10 सेकंड के लिए जलती है तो दोनों 10 सेकंड के लिए ही जलती है। ठीक है, अब कह रहा है कि अगर 2 बजे ये एक साथ ग्रीन हो जाती है तो ये फिर green they change to green next, next green ये साथ में कब होगा, ये क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे? अब इसमें क्या कीजिए, सिंपल सा 25, 39 और 60 का ले लीजिए एलसीएम। ठीक है, तो अब इसको एलसीएम अगर लेते हैं तो पहले क्या होता है सो देखते हैं। सो 5 से कर लेते हैं 39 और 12 टाइम में। ठीक है, अब इसे 3 से कर लेते हैं, 5 3 से 13 और ये 3 से 4। अब इसको अगर चार बजे बीस, दो सौ साठ और इंटू पंद्रह, ये इसकी जो हो जाएगी 3900 सेकेंड के बाद, सेकेंड चूंकि सब है तो 3900 सेकेंड के बाद ये फिर से एक साथ होगा। ठीक है, समझ में आइए, आप समझिए इसमें। ठीक है, तो 3900 सेकेंड के बाद ये ग्रीन से रेड होगी और फिर रेड से, क्योंकि हमें पूछ रहा है क्या कि ग्रीन कब होगा साथ में, तो ग्रीन से रेड होगा उनचालीस सौ सेकेंड पे और फिर रेड से ग्रीन होगा उनचालीस सौ सेकेंड में, तो मतलब टोटल 7800 सेकेंड के बाद सब ग्रीन होगा। नाउ 7800 सेकेंड में कितने मिनट हो जाएंगे, क्योंकि हमें ये मिनट में पूछ रहा है, तो इसको अगर हम डिवाइड करते हैं कितने से, 60 से, तो आती है 13 मिनट। मतलब पहला अगर होगा दो बजे, तो दूसरा कितना हो जाएगा, दो बज के तेरह मिनट पे। फिर तीसरा कब होगा, दो बज के छब्बीस मिनट, फिर दो बज के उनचालीस मिनट, फिर दो बज के बावन मिनट, फिर दो तीन बज के पाँच मिनट, तेरह मिनट के अंतर पे, फिर तीन बज के अठारह मिनट, फिर तीन बज के इकतीस मिनट, फिर तीन बज के चौवालीस मिनट, फिर तीन बज के फिफ्टी सेवन। ये पहली बार नहीं पूछ दी, पहली बार कितने बजे होगा ये नहीं पूछा है। तो अगर आपकी टू यहाँ पे टू थर्टीन आ भी जाता तेरह मिनट पे तो आप नहीं लिख पाते, है ना। तो इसमें पूछा है कि कब होगा, तो इसमें आप देख लीजिए कौन सा आ रहा है, थ्री बज के तीन बज के संतावन मिनट पे होगा और फिर चार बज के दस मिनट पे होगा, तो चार बज के दस मिनट पे ये बजेगा, मतलब दो बज के तेरह मिनट पे भी होगा, छब्बीस पे भी होगा। हमारे ऑप्शन में जो है उसमें से कब सब एक साथ होगा, तो वो चार बज के दस मिनट पे, फिर चार बज के तेईस मिनट पे होगा, तो ऐसी कोई ऑप्शन नहीं है, फोर टेन आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये है। अगला क्वेश्चन जो है हमारा, a class starts at eleven A M, एक क्लास स्टार्ट होती है ग्यारह बजे, ठीक है। सो ग्यारह बजे क्लास स्टार्ट होती है और दो बज के सत्ताईस मिनट पे वो तक क्लास होती है, मतलब ग्यारह बजे स्टार्ट होती है, दो बज के सत्ताईस मिनट पे होती है, मतलब टोटल तीन घंटे थ्री आवर सत्ताईस मिनट की क्लास होती है, पूरी क्लास। ठीक है, तो ग्यारह बजे शुरू होती है, उसमें चार पीरियड है और इसको हमें फोर भाग में बांटने हैं, लेकिन इक्वल ड्यूरेशन का, फोर पार्ट्स में इक्वल ड्यूरेशन का, लेकिन after every period at least of five minute is given to the students. Her period के बाद में आपको कितने मिनट की एक पाँच मिनट की रेस्ट दी जाती है। तो ये तो आसान सा क्वेश्चन है। जैसे मान लीजिए कि फोर पीरियड हो रही है, तो पहला फिर पाँच मिनट का गैप दिया, फिर दूसरा फिर पाँच मिनट का गैप दिया, फिर तीसरा फिर पाँच मिनट का गैप दिया, फिर चौथा, फिर छुट्टी हो गई। तो स्टार्ट हुआ तो ये ऐसे होगा, तो मतलब पंद्रह मिनट का तो गैप हो गया, तो तीन घंटे सत्ताईस मिनट से पंद्रह मिनट घटा दीजिए, तो तीन घंटे कितने हो गए, बारह मिनट बचे। अब तीन घंटे बारह मिनट को चार से डिवाइड कर दीजिए तो ये फोर्टी एट मिनट होगा। तीन घंटे को आप कैसे बदल सकते हो, एक सौ अस्सी प्लस बारह, तीन घंटे में एक सौ अस्सी मिनट, तो टोटल है वन नाइन्टी टू मिनट, तो one ninety two by four period equal hour का बोला है, तो forty eight minute is the answer. ठीक है, होप आपको ये समझ में आया होगा। Okay, so that's all about this is the question. आपको रिवीजन के लिए ये तीन क्वेश्चन है, ये आपको हिस्ट्री के क्वेश्चन है और ये आपको क्वेश्चन भी आपको इसमें जो है सो current affairs के क्वेश्चन है। डे टेन में जो क्वेश्चन थी आपकी पॉलिटी की, उसकी और इसकी जो तीन क्वेश्चन मिले थे उसको हम लोग देख लेते हैं कि क्या होगा आंसर। ठीक है, सो डे टेन में जो पहली क्वेश्चन ये थी कि कौन सी लार्जेस्ट नंबर है, तो इसमें दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है कि पी की value P minus two thousand sixteen is equal to Q two plus two thousand six seventeen, R minus two thousand eighteen और एस प्लस टू थाउजेंड नाइनटीन, तो पी क्यू आर एस में से कौन सा बड़ा है। ठीक है, तो अगर हम दो को दो कोई भी लेते हैं, पहले हम लोग दो कोई भी लेते हैं, ठीक है, तो सब तो एक दूसरे के इक्वल है, तो लेट्स डू दिस कि P minus two thousand sixteen, P minus two thousand sixteen और पी माइनस टू थाउजेंड सिक्सटीन और क्यू प्लस टू थाउजेंड सेवनटीन को इक्वल करते हैं, ठीक है, और एक करते हैं R minus two thousand eighteen is equal to S plus two thousand nineteen. So can I write, इसमें हम क्या लिख सकते हैं आपको कि 2018 और इसमें देखिए R minus S, R minus S is equal to two thousand nineteen plus two thousand eighteen. So R minus S is equal to ये हो जाएंगी फोर जीरो थ्री सेवन, ठीक है। सो आर माइनस एस की वैल्यू हो गई फोर जीरो थ्री सेवन, तो मतलब आर और इसमें तो आर बड़ा हो गया है ना। इसके बाद अगर इसमें बात करें so P minus Q is equal to, P minus Q is equal to कितनी हो जाएगी टू थाउजेंड, क्यू की वैल्यू कितनी थी, क्यू टू थाउजेंड सेवनटीन है ना, तो दो हज़ार सोलह प्लस दो हज़ार सत्रह, तो ये हो जाएगा four zero four zero, P minus Q is equal to चौथा तेरह है ना, फोर जीरो फोर थ्री थ्री, ठीक है, four zero three three. So P minus Q, P बड़ा हो गया, so P greater than Q है, है ना, और यहाँ पे आर ग्रेटर देन एस है। अब हमें एक रिलेशन और इसमें लाना है, अगर एक रिलेशन हम लोग लेके आ जाते हैं तो हमारा काम चल जाएगा कि कौन बड़ा है, ठीक है। सो अब हम लोग ऐसा करते हैं कि पी और आर का देख लेते हैं, पी और आर का देखते हैं relation. So P minus two thousand sixteen is equal to R minus two thousand eighteen. So can I write P minus R is equal to two thousand sixteen, two thousand sixteen minus दो हज़ार अट्ठारह, तो ये माइनस हो गया, इसका मतलब R minus P is equal to दो होगा, मतलब आर ग्रेटर देन पी से, आर पर से। अब हम लोग क्या करते हैं, आर और क्यू का देख लेते हैं relation. So Q plus two thousand seventeen, ठीक है, आर एस से तो बड़ा ही है, पी से भी बड़ा हमने देख लिया, P minus two thousand sixteen is equal to R minus two thousand P minus R, ये दो हज़ार सोलह उधर चला गया माइनस दो हज़ार अठारह, तो माइनस टू होता है, तो इसको हम अपोजिट कर दिए, मतलब R minus P is equal to two है ना, तो R greater than P. Now Q plus two thousand sixteen is equal to R minus two thousand eighteen. Now see, इसको हम लिखें Q minus R is equal to minus दो हज़ार सत्रह माइनस दो हज़ार अट्ठारह, तो ये जो होगा तो इसको क्या हम R minus Q is equal to plus में लिख देंगे चार हज़ार सत्रह अठारह पैंतीस, ठीक है। तो इसका मतलब आर माइनस क्यू मतलब बड़ा में से छोटा घटाएंगे तभी तो कुछ बचेगा, तो ये आर ग्रेटर देन क्यू मतलब आर जो है वो पी से ही बड़ा है, क्यू से बड़ा है, एस से बड़ा है, तो आंसर क्या हो जाएगा आर। सिंपल सा है। वैसे आप किसी में पी क्यू आर एस का वैल्यू भी कोई एक पाँच दस कुछ भी रख करके भी इसको बना सकते हो, बेटर है you just solve like this, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि डॉक्ट्रिन ऑफ टेरिटोरियल नेक्सस क्या होता है, डॉक्ट्रिन ऑफ टेरिटोरियल नेक्सस क्या होता है। अब इसमें क्या है कि जो डॉक्ट्रिन ऑफ टेरिटोरियल नेक्सस होता है वो ये कहता है कि अगर कोई लॉ स्टेट लेजिस्लेचर को बनाया गया है तो स्टेट के आउटसाइड में वो एप्लीकेबल नहीं होगा, एक्सेप्ट अगर कुछ ऐसा दो स्टेट के बीच में कुछ अगर सफिशिएंट नेक्सस दो स्टेट मिल जानबूझ करके मिल करके अगर बनाएगा तब तक नहीं होगा। तो ये आपको बोलता है डॉक्ट्रिन ऑफ टेरिटोरियल नेक्सस, ठीक।
सो, uh, क्या हो जाएगा, determining the scope of state legislature extra territorial power to enact law. अगर दो स्टेट मिल करके किसी चीज़ पे लॉ बनाएगा तो बना सकता है, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये आपको ध्यान देना है। अब इसकी कुछ जजमेंट्स हैं, जैसे मान लीजिए कि कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन है कि जो ये डॉक्ट्रिन जो है डॉक्ट्रिन ऑफ टेरिटोरियल नेक्सस, वो 245 से इसको पावर मिलता है। 245 में लिखा हुआ है कि no law made by the parliament would be invalid on the ground that it would have extra territorial operation, ठीक है ना, कि take effects outside the territory of India. H Wadia versus income tax commissioner में ऐसा कहा गया है कि A question of extraterritoriality of enactment can never be raised against a supreme, uh, supreme legislative authority on the grounds of questioning its validity. State of Bombay में भी ये कहा गया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि sufficient territorial nexus to enable the Bombay legislature to tax the respondent, ठीक है, as all the activities which the competitor is ordinarily expected to undertake took place mostly within Bombay, within Bombay. मतलब कि एक्स्ट्रा आपको एक्स्ट्रा टेरिटोरियल ऑपरेशन में अगर जा रहे हैं तभी आपको एक्स्ट्रा ये आ, क्या कहते हैं कि जो तो फिर क्या होगा कि बाकी जो स्टेट होगा उससे भी आपको परमिशन लेनी पड़ेगी और दो मिल करके करनी पड़ेगी। इसके बाद देखिए डॉक्ट्रिन जो भी है ना, जुडिशियल डॉक्ट्रिन्स हैं, जैसे doctrine of basic structure, separation of power, ये सब ये याद रखिए। पिथ एंड सब्सटेंस क्या होता है, इंसिडेंटल एंड एंसिलरी पावर्स क्या होता है, सेवरेबिलिटी क्या होता है, इक्लिप्स क्या होता है, colourable legislation, doctrine of pleasure क्या होता है, डॉक्ट्रिन ऑफ होमस, हारमोनियस कंस्ट्रक्शन क्या होती है। देखिए बहुत सारी तो आप जानते होंगे, जो नहीं जानते हैं उसको आप कोशिश कीजिए कि इसको एक बार पूरा सा पढ़ लेना, ठीक है, इसको, ठीक है। डॉक्ट्रिन ऑफ प्लेजर्स क्या होती है, इंग्लिश लॉ से इसकी ओरिजिनल हुई है, है ना। आ, उसमें इंग्लिश लॉ में था कि civil servant holds office during the pleasure of the crown, जैसे governor of the state, governor, ये जो होता है प्लेजर, गवर्नर ऑफ स्टेट, ये डॉक्ट्रिन कहता है कि आ, किसी के प्लेजर पे कोई रहेगा। जैसे गवर्नर आर्टिकल 155 में क्या है कि governor of a state is appointed by the president and holds the office during the pleasure of the president. तो ये आपको डॉक्ट्रिन ऑफ प्लेजर हो जाता है। फिर आपको डॉक्ट्रिन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन जो है, डॉक्ट्रिन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन जो होगा, ये आपको फ्रॉड ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन के डॉक्ट्रिन भी बोलते हैं। इस डॉक्ट्रिन को बोलते हैं फ्रॉड ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। अगर मान लीजिए कि कोई लेजिस्लेचर है, उसको कोई पावर, कोई लॉ बनाने का पावर नहीं है किसी पर्टिकुलर सब सब्जेक्ट पे, और फिर भी वो बनाता है, तो वो होता है doctrine of colourable legislation. Whatever legislature can not do directly it can not do indirectly. ये इसमें है कि जो डायरेक्टली नहीं कर सकता उसको इनडायरेक्टली भी नहीं करना है। तो ये आपको डॉक्ट्रिन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन में आ जाती है। फिर आपको टेरिटोरियल नेक्सस मैंने आपको बता ही दी है। फिर डॉक्ट्रिन ऑफ इक्लिप्स है, ये होता है डॉक्ट्रिन ऑफ इक्लिप्स तब अप्लाई किया जाता है जब कोई लॉ फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करता है, ठीक है, समझ में आ गया। तो Doctrine of lapse does not apply to the post constitutional laws, ठीक है, और ये सिर्फ अगेंस्ट द सिटीजन होती है। क्लियर? तो ये आपको डॉक्ट्रिन ऑफ एक्लिप्स याद रख सकते हैं। फिर डॉक्ट्रिन ऑफ सेवियरेबिलिटी जो है वो जो होती है वो आपको बेसिकली होती है, इसको डॉक्ट्रिन ऑफ सेपरेबिलिटी भी बोलते हैं, ठीक है, क्लियर, इसको डॉक्ट्रिन ऑफ सेपरेबिलिटी बोलते हैं। ये भी इंग्लैंड से आपको वहाँ की केसेस से ली गई है, है ना। तो ये आपको ये इतना याद रखेंगे, बाकी आप डिटेल एक बार देख लेंगे। डॉक्ट्रिन ऑफ इंसिडेंटल और एंसिलरी पावर जो होता है वो doctrine of pith and substance का एडिशन में है, है ना। ये तब इन्वोक किया जाता है doctrine when there is a need to aid a principal legislation in question. कुछ प्रिंसिपल लेजिस्लेशन को अगर क्वेश्चन में डालना है तो इस डॉक्ट्रिन का यूज किया जाता है, ठीक है। देन फिर आपको doctrine of pith and substances है। पीथ मतलब होता है ट्रू नेचर और सब्सटेंस में तो द मोस्ट इंपॉर्टेंट और एसेंशियल पार्ट ऑफ समथिंग, ठीक है। सबसे पहले ये आपको कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आ, ये एक नॉलेज किया गया हुआ है। और डॉक्ट्रिन ऑफ पिथ सब्सटेंस जो है सो अगर किसी पर्टिकुलर ले जो लॉ है जो सेवेंथ शेड्यूल में है तो वो किस कौन कौन बना सकता है, ठीक है, तो वो डिसाइड करता है पिथ एंड सब्सटेंस। इसको भी आप एक बार देख सकते हो, है ना। इसके बाद सेपरेशन ऑफ पावर आपको पता ही है कि division of power between various organ of the state. इसके बाद आपको बेसिक स्ट्रक्चर आपको सुप्रीम कोर्ट का पता ही है, तो ये सारी आपको भी थोड़ा सा याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है कि राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट के बारे में कुछ है कि private organisation that are involve involved in performing public duties और providing public services can be considered public authorities under act. इसमें कह रहा है कि पब्लिक अथॉरिटीज़ कौन होगा, ठीक है ना, तो पब्लिक अथॉरिटीज़ कौन होगा ये पूछ रहा है। और इसमें सिंपल सा एक ये है कि जो पब्लिक जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन होगा वो अगर पब्लिक ड्यूटी कर रहा है तो भी उसको हम लोग पब्लिक अथॉरिटीज़ मानेंगे। तो ये हमारा बिल्कुल सही है, ठीक है। और दूसरा है कि it mandates that information sought by citizen must be provide पंद्रह दिन में देना है, नहीं ये तीस दिन में है। अगर लाइफ और पर्सनल लिबर्टी की होगी तो अड़तालीस घंटे के अंदर जवाब देनी है, ठीक है, ठीक है। चीफ जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है उन्होंने ये कहा था कि private organisation that are involve in performing public duties providing जो पब्लिक सर्विस देते हैं, जो पब्लिक फंड का यूटिलाइज करते हैं, उसको पब्लिक अथॉरिटीज हम लोग मानेंगे, ठीक है। अब इसमें जो है आप ये देख सकते हैं कि जून में 2005 में ये लाया गया था कि इंडियन सिटीजन जो है सो पब्लिक अथॉरिटीज़ के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है वो ले सकती हैं, ठीक है। तो ये सारे है, राइट टू इन्फॉर्मेशन है, देन डिस्क्लोजर की भी है, public authority must disclose their information. इसके बाद कुछ एग्जेम्पशन है जैसे ट्रेड सीक्रेट्स हो गया, uh, कुछ कैबिनेट प्रोसीडिंग्स हो गई, ये सब हो गए, है ना। और पीआईओ जो पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर होते हैं तीस दिन में रिप्लाई देंगे, है ना। और सीआईसी सेंटर पे, एसआईसी स्टेट पे ये सब बनाने हैं।
और जो एक्सपोज करते हैं करप्शन को उसको भी सेफगार्ड के बाद में अपील भी आप कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको अपीलेट अथॉरिटी पे कर सकते हैं, ये पूरी डिटेल है। So this is all about today's class. So this is the quote of the day, don't stop when you are tired, stop when you have done. जो आप करने आए हो, you are here to become an S D M और कोई भी आप कुछ पोस्ट लेने आए हो, तो जब आप थक गए तो रुकना नहीं है, जब आप कुछ पा लिए तो रुकना कब है, जब आपने जो चीज़ सोच करके आप आए हो वो चीज़ आप अचीव कर लेते हो, ठीक है। So thank you all for watching. और this is the Telegram channel, वहाँ पे आपको ये मिल जाएंगी, ठीक है। एक क्वेश्चन आ रही है कि एन सी ई आर टी में कहाँ से ये आपने लिया है, ये जो कुछ लोग पूछ रहे हैं, तो उसका मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि एन सी ई आर टी में बहुत से जो एन सी ई आर टी है आपकी सिक्स टू ट्वेल्व है, आ, तो वहीं से सारी चीज़ें उठाई गई है। इट्स नॉट पॉसिबल कि मैं वो सारी आपको कौन सी पेज और कौन सी इससे उठाई गई हो मैं आपको लिख के दूँ, ठीक है। तो सिक्स से ट्वेल्व से हैं और थीम्स, थीम्स इंडियन जो हिस्ट्री है उससे ज़्यादा क्वेश्चन हैं, तो आप एक बार उसको देख लेना, है ना। बट मैं मैक्सिमम जितनी भी मैंने जो पॉलिटी में जितनी भी मैंने एक्सप्लेनेशन दी है वो आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से डायरेक्ट कॉपी पेस्ट करके दी है, ठीक है ना, सो दैट कि कोई इसमें दिक्कत ना हो। और यहाँ पे जितनी भी है मैक्सिमम जो आपकी एक्सप्लेनेशन है वो आपको एन सी ई आर टी से है, ठीक है। तो आप एन सी ई आर टी अच्छे से पढ़ो, एन सी ई आर टी की एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। बीस दिन हम लोग हिस्ट्री करेंगे, ठीक है ना। So thank you.